नमस्कार, स्वागत है आपका जस्ट न्यूज़ लाइव पर। मैं हूं निशा कसाना। पानी के बाद चाय ही एक ऐसी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा पी जाती है। देश में ज़्यादातर लोगों के तो दिन की शुरुआत ही चाय के साथ होती है। तो जब चाय ज़िंदगी का इतना अहम हिस्सा बन चुकी है तो क्यों ना आप इसके हेल्थ बेनिफिट्स को समझकर अपनी लाइफस्टाइल में चाय को एक हेल्दी ड्रिंक के रूप में शामिल करें। तो आज हम जानेंगे कि कौन सी चाय आपके स्वास्थ्य के लिए कौन से खजाने से भरी हुई है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं सबकी फेवरेट ग्रीन टी की। हर्बल टी में सबसे ज़्यादा लोग ग्रीन टी का सेवन करते हैं। ग्रीन टी में मौजूद तत्व वज़न को कम करते हैं। ये शरीर के साथ साथ हमारे दिमाग को भी फ़ायदा पहुंचाती है। इससे थकान दूर होती है और ये मूड को भी रिफ्रेश कर देती है। अगर आपको गैस या इनडाइजेशन की समस्या रहती है तो आप ग्रीन टी पी सकते हैं। इसमें कुछ ऐसे कंपाउंड मौजूद होते हैं जो कैंसर जैसी घातक बीमारी से भी आपको बचाते हैं। इसमें कैटेचिन नामक पॉलीफेनॉल्स मौजूद होने के कारण ये इन्फ्लामेशन, क्रॉनिक डिजीज़ जैसे कुछ कैंसर और टाइप टू डिजीज़, कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ के रिस्क को भी कम करती है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं हमारी अदरक वाली चाय के बारे में। अगर आपको कहीं भी ट्रैवल करने के दौरान उल्टी या जी मिचलाने जैसा महसूस हो तो अदरक वाली चाय ज़रूर पिएं। ये डाइजेस्टिव सिस्टम को भी हेल्दी रखती है, साथ ही हाई ब्लड प्रेशर के रिस्क को कम करती है। जब भी आपको माइग्रेन का दर्द हो तो एक कप जिंजर टी पी कर देखें, इससे दर्द कम ज़रूर होगा। अदरक वाली चाय में मौजूद एंटी इन्फ्लामेटरी तत्व जोड़ों, मांसपेशियों में होने वाली सूजन को भी कम करती हैं। ये शरीर में ब्लड सर्कुलेशन सुधारती हैं और हार्ट को हेल्दी रखती हैं। सर्दी जुकाम, गले में खराश, खांसी आदि में भी ये चाय रामबाण मानी जाती है। इसी लिस्ट में अगला नंबर है कैमोमाइल टी का। जिनको नहीं पता कि कैमोमाइल टी क्या है उनको बता देते हैं कि ये चाय कैमोमाइल नाम के पौधे के फूल से तैयार होती है। ये सेहत पर कमाल का असर करती है। कैमोमाइल टी तनाव मुक्त करने, अनिद्रा की समस्या से बचने के लिए ये चाय ज़रूर लेनी चाहिए। कैमोमाइल टी दिमाग में एक ऐसे केमिकल को रिलीज करती है जो दिमाग में स्ट्रेस, डिप्रेशन से लड़ने में मदद करता है। जिन लोगों को डिप्रेशन की समस्या है उनके लिए ये चाय अवसाद रोधी की तरह असर करती है। इसके बाद आती है ब्लैक टी। दरअसल ग्रीन टी की ही तरह ब्लैक टी भी पीकर आपको सेहत के लिए कई फायदे मिल सकते हैं। ब्लैक टी में फ्लेवोनॉइड्स कंपाउंड होते हैं जो संज्ञानात्मक नुकसान यानी कि कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट, इन्फ्लेमेशन और हार्ट डिजीज, डायबिटीज़, कुछ प्रकार के कैंसर के होने के जोखिम को कम कर सकते हैं। साथ ही ये बुजुर्ग अवस्था में डिमेंशिया के होने की संभावनाओं को भी कम करती है।
आज की हमारी आखिरी जादुई चाय है ओलोंग चाय। कैमेलिया साइनेंसिस नाम के एक पौधे की पत्तियों से यह बनकर तैयार होती है। इन्हीं पत्तियों से ग्रीन टी और काली चाय भी तैयार की जाती है। फ़र्क बस इनकी रेसिपी में है। चीन और जापान जैसे देशों में अगर आप किसी रेस्टोरेंट में खाने जाते हैं तो जो सबसे पहली चीज़ आपको सर्व की जाती है, वो होती है ओलोंग चाय या ग्रीन टी। जैसे हमारे यहाँ रेस्टोरेंट में जाते ही वेटर पानी लेकर ग्लास भरने लगता है, वैसे ही वहाँ वेटर दोनों चाय में से एक चाय आपको सर्व करते हैं। कैमोलियो साइनेंसिस पौधे के इस पत्तियों से इस चाय को तैयार किया जाता है। एक स्टडी के अनुसार रोज़ाना ढाई कप ओलोंग टी पीने से बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल में कमी आती है। ये हार्ट को हेल्दी रखने के लिए फ़ायदेमंद हर्बल चाय है। साथ ही वज़न को कंट्रोल में रखना है तो भी आप ओलोंग टी का सेवन कर सकते हैं। दांतों और हड्डियों, कुछ तरह के कैंसर, एक्जिमा आदि समस्याओं से भी ये चाय आपको बचा के रख सकती है। तो ये थी तमाम जानकारी अलग-अलग चाय के बारे में। ऐसी ही वीडियोस के साथ जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।